धम दीप दान उत्सब या धम दीप दान उत्सब जिसको आज की डेट में जो प्रचारित किया जा रहा है या प्रचारित हो रहा है या पहले से था दीब दान नो उत्सव यानि दीब दान नो उत्सव इसमें अगर हम धम लगा देते हैं तो पता चलता है कि धम का दीब है उसका दान देना है उसका उत्सव है धम नहीं लगाते हैं तो ऐसा लगता है कि जैसे दीब है उसका दान है और उसका उत्सव है बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी, बहुत ज़्यादा वाद विवाद नेट पे पूरे 3-4 दिन चला क्योंकि लोग इस समय छुट्टी का आनद देते हैं, दफ्तरों में कहीं काम नहीं होता और हमारे जो लोग हैं वो ब्यापारी हैं नहीं किसानवी उन दिनों मौजमस्ती में होते हैं, मजदूरों को कोई काम खास होता नहीं जिनके पास नेट है, मुबाइल है, स्मार्टफोन है, उन्होंने अपने दिमाग की, अपने मस्तिस की खुब एक्सराइस की और ये बहुत अच्छी बात है किसी जीवित समाज के लिए, कि उसको चर्चा परिचर्चा, वाद और विवाद चलता रहे इससे उसके मानसिक, इस तरके सुधनने का, बढ़ने का और उसके जागत होने का पता चलता है जो लोग खाली इसको ऐसे ही मान लेते हैं, उनको पता चलता है कि उनका जो मन और मस्तिक्स है, वो मिर्टू के बराबर है, मरा पड़ा है इसके जो पक्ष में, दीपोदान उससब के पक्ष में कई विद्वानों के जो आले खाए और इसके विरोध में कई आलेख है वो दोनों ही आलेख इस वीडियो के बाद में आपको पढ़ने के लिए मिल जाएगे सबसे पहले ये देखें कि दीप दान उत्सव का अर्थ क्या है दीप दान उत्सव यहाँ दान का मतलब जो समझा जाता है वो ऐसा होता है कि जैसे हम किसी को दे रहे हैं यानि ओफर कर रहे हैं दान का मतलब है कि जैसे रुपे दान देना, धन दान देना, जमीन दान देना या मत दान देना दान का जो पाली में अर्थ है, साब्दी कर्थ है वो है देना, यानि गिविन यानि दिया जा रहा है और धंब का जो दान है और धंब दीप का जो दान है वो ऐसे ही नहीं दिया जाता उसको पहले याचना करके मांगना होता है यानि कि जो दीप है और दीप का मतलब यहां धंब है और धंब दीप का मतलब है धंब का प्रकास इसको अच्छी तरह से समझ लें क्योंकि बहुत सारे लोग जो और भी लोग है वो दीपोट सब मना रहे हैं दीपोट सब का मतलब होता है कि एक दीप जलाना और उसका उच्छा मनाना वो फेस्टिवल है मगर धम दीप दान उत्सब का मतलब है कि आपको धम दिया जा रहा है और उस धम देने का उत्सब चल दा है जो धम आप में लिया है मगर धम की दीप की दान की जो सर्थ है वो है कि आपको पहले याशना कनी पड़ेगी ओकास एहंग भंते पूरी की पूरी यह जाजना तब जाके वो आपको पंसीलों तीसरा देंगे तब आपको धम को मिलने की सुरुआत होगी इसलिए ये जो धम दीप दान उत्सब या धम दीप पकास उत्सब या धम पकास उत्सब या जो इसको पकास उत्सब बोलें यानि धम दीप दान उस सब बहुत पहले से प्राचीन से असाथन में बात है, बुद्ध ने जीवन भर धम का दीप का दान का उस सब मनाया और उस समय के बाद जो परानी महिलाएं हैं, वो सारी परानी महिलाएं अपने घर में एक दीप देशी घी का जलाती रही है, तेल का जलाती आई है, या जो भी उनके पास में तेल असाल है उसका जलाती आई है, बाद में ये पर्था बनी के दीप जलाने से घर की बीमारिया दूर दूर होती है, घी जलाने से घर की बीमारें दूर होती है ऐसा हो भी सकता है, ऐसा ना भी हो मगर वो जो धम का प्रकास है उसको रोज लाती है, रोज उसको याद लाती है कि तुमारा तीसरण पंसील ये धम का प्रकास है और ये धम का प्रकास आपको ऐसे करके करना है इसने दीपोदान का जो मतलब है वहाँ धम के दीप को देने का उत्सब है जिसने धम लिया है उस दिन जिसने धम की प्रक्टिस की है जिसके परिवार ने धम को सीखा है जिसके परिवार ने धम को जाना है जिसने धम की देशना की है जो धम के वारे में सीखना चायता है जिसने धम मांगा है तब तो ये धम दीप दान उत्सब है और अगर ये नहीं है तो जैसे practice इसकी बाद में खराब होके अभी आगी है तो ऐसी practice है इसलिए अगली बार कोशिस करें कि जब धम दीप दान करें उसकी धम की practice करें तीन दिन करें चार दिन करें पास दिन करें और चट तक करें चट पर बड़ी मुस्किल होती है चट के बाद भी करें क्योंकि बुद्ध ने जब अपने घर बापिस आये थे तो चार महीने वहां रहे थे और चटा दिन सबको भारी पड़ता है इसल हैं उनका जो काम हैं और जो आसपास बिखरे हुए जितनी चिन या जितनी बिल्डिंग्स हैं या जितनी जगे हैं जितने नाम हैं वो सारे के सारे पाए जाते हैं वो सब मिलते हैं समय भी मिलता है इस्थान भी मिलता है जगे भी मिलती है और जो उन्होंने दिया वो पुर प्राट असोक ने सिलालेखों में या जो पत्थर के जितने भी स्थम्भ थे या जितनी भी चीजें थी उन्हें गुदवाई उन्हें बनवाई ऐसी ही एक मूर्टी जो आप यहां पिच्चर में देख रहे हैं वो एक इस्तरी बीच में खड़ी हुई हैं उनके उपर दो ना नागवंस बहुत बड़ा वंस है भारत के अंदर नाग लोग बहुत जादा हैं अधिकता लोग नाग हैं जितने भी SC, ST, OBC हैं या जो धंपरवर्तित लोग हैं जो पहले धरम में नहीं थे वो सभी नागवंसी लोग हैं वो जो नाग हैं दो वो कुछ बरसा रहे हैं आप जो बुलकुल लाइव है वो मैंने नालंदा में देखा है जो खुदा हुआ था एक नालंदा वाली वीडियो अगर आप देखेंगे तो उसमें एक कुम दिखाया गया है वहां से जो बरस रहा है वो बरस रहा है धान क्योंकि पहले धर नहीं होता था धन बहुत बाद में जाके बना है धान और लाखो धान बरस रहा है इसको लख्मी बोलते हैं लख्मी बोलते हैं लख्मी बोलते हैं लख्मी बोलते हैं यानि लाखो धान बरस रहा है और वो जो लाखो धान बरस रहा है बरस का मतलब है बरसा से है क्योंकि पहले जो साल था वो बरसा से ही आता था जो गिमिक काल की यानि गिमी की गर्मी की जो फसल है उसका समापन समारो हो रहा है और ये धान 13 वाले दिन लगबग मनता है बुद्ध के बहुत पहले से ये जो यहाँ आपको फोटो दिखाई जा रही है इस फोटो में आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ जो ये फूल बने हुए है ये फूल धान की बालिया है आप देखेंगे धान की बाली लंबीडा करके थोड़े सी बनाई गई है और ये धान की बालिया है और ये धान बहुत जादा important जीवन जीने के लिए होती थी इसकी बहुत जादा जरूर्थ होती थी इसलिए इसकी मानता भी है तो सारे के सारे जो नागवन सी लोग हैं वो अपनी कुल माता क्योंकि जो उनके घर में सबसे बड़ी इस्तरी होती है उस इस्तरी को धन धान से भर रहे हैं उसको सुख और एश्वरे दे रहे हैं उसको सांत्रा दे रहे हैं कि देखो हमने इतना धान कमाया है और ये लाखो धान है जो लाखो धान बरस रहा है बारिस की तरह है पानी की तरह है ये फोटो ये बताती है किर्सी प्रधान देश के अंदर धान की कितनी मानता रही है इसलिए इसको जो बोला जाता है नाम इसको धान लखमी बरस बोला जाता है यानि कि एक बरस धान का पूरा हो गया धान पैदाने होने का एक बरस पूरा हो गया धान लक्मी बरस को बाद में क्योंकि धान ही बाद में कैस में बदलने लगा जो सौने और चान्दी में बदलने लगा तो इसको फिर धन कहने लगे धान में और धन में थोड़ा संत्र हुआ मगर मतलब वही रहा तो इसको धन और लक्षमी का जो संस्कारित भासा है आदे के और खे का उसको छे बना दिया तो लक्षमी हो गया तो धान की जगे धन और लक्षमी की जगे लक्षमी और वरस की जगे वरसा हो गया या वरस हो गया वो लगबग सेम रहा, शिर्व उसमें सै कांतर आया, जो आधिरेका, जो पाली के अंदर नहीं है, पाली के अंदर बर्सा बोला जाता है, तो ये जो फोटो है, ये बताता है, कि ये जो फेस्टिवल है, ये फेस्टिवल किसानों का है, भारत में यही फेस्टिवल सारे सारे म पुर्णा वो फेस्टिवल लगवग ऐसा ही आपको मिलेगा धान उत्सब बहुत पुराना उत्सब है क्योंकि धान बहुत पुराना पौदा है जो व्यक्तियों के नाम है और महिलाओं के नाम है वो भी धान से पड़े हुए है जैसे धानवती जो बाद में धनवती हुआ य धान वन्तू इसका मदद धन वन्तू हुआ धनवान हुआ ये साब्द हैं जो महिलाओं के हैं और पुर्षों के नाम जिसमें धान सिंग का धन सिंग हो गया और धान पाल का धन पाल हो गया यानि जितने भी धन से संबंदित नाम है वो पहले धान के नाम रहे हैं सब ही जा धातू आई तो धातू के सिक्के आए, इससे पहले धन नहीं होता था, एक्स्चेंज होता था, यानि कि जितने गुड्स हैं, जितने सामान हैं, धान के बदले में कोई आदमी सब्जी लेगा, या धान के बदले में कोई आदमी कुछ काम करेगा, या धान के बदले में कोई लकड़ी लेके आएगा ये exchange of goods यानि कि सामान का लेंदेन धान से हुआ करता था इसलिए जिसके पास जितने धान उतना ज्यादा वो धन्वान उत्सबों का जो जगड़ा चल दा है ये बात अच्छी तरह से समझ लें कि उत्सब कोई भी या उत्सब या फैस्टिवल एक दि लोग उसको माने लगे उसके एकसपार होने का यानि कि उसके निबान प्राफ्थ होने का या उसके मरने का दिन उसके पैदा होने का दिन या जिदिन उसको ग्यान प्राफ्थ होता है वो दिन या जिदिन वो लोगों को इखटा करके कोई नई बात बताता है वो दिन ये किसी ने समविधान लेखा या किसी ने कहीं कोई देश को आजात कराया या देश को कहीं कोई गुलाम बने से रोका ये घटनाय चलती रहती है ये लगाता चलती रहेंगी जब तक ये दुनिया रहेगी दूसरा होता है घटना आधारित घटना आधारित क्या होता है जैसे किर्सी प्रधान देशे भारत तो यहां किर्सी की जितनी घटनाएं होती है उन पर आधारित बहुत सारे उत्सब लगबख सारे उत्सब उसी आधार में है या मौसम पर आधारित होते हैं जब मौसम बदलता है कहते बसंत बहार बसंत का उत्सब आ गया देखेंगे तो नए उत्सब डवलप होने में टाइम लगता है जैसे 26 नमवन भारत में जो सम्मिधान दिवस है उसको डवलप होने में पिछले 10-15 साल से लगातार कोशिज जारी है और लोग उसको अब धूम धाम से मनाने लगे हैं जो लोग सम्मिधान में यकिन करते हैं व लोग 26 नमवंबर को पिकनिक मनाने के लिए आते हैं उसको उन्होंने राष्टे पिकनिक डे घोसित किया हुआ है नैशनल पिकनिक डे कर गे बाकी जगे अलगलग कहीं कोई संगोष्टी कहीं कोई यात्रा कहीं कोई कार का आना जाना कहीं कोई रैली कहीं कोई पैदल आता है कहीं समिधान सिखाता है कहीं समिधान के वारे में आता है 26 नवंबर आप नेट पर सर्च मारेंगे तो आपको बहुत ज्यादा मिलेगा पूरी दुनिया में 26 नवंबर लोग मनाने लगे हैं इसी तरह से आप में देखा होगा 14 अप्रेल का जो फेस्टिवल है वो लग आता है और जो महापुर्णों के अप्रेल उट्सव चलते हैं और फिरे यहाद दीजिए कि जो दिपावली जैसा या धम दीपोजान जैसा जो उतसभ है यह बहुत पराना बना हुव है यह एक दिन में नहीं मरा है हजारों सालों में इसको बना हुआ है इसलिए यह लोगो पहले से ही तै हो जाती है कि ये अमावस वाले दिन पड़ेगा जो कत्तिक मास के अंदर आती है तो सब को पता है इसलिए इसमें मौसम भी बहुत बड़े रहता है और ये धान का उतसब भी होता है और फिर बुद्ध से भी संबंदित है और भी लोगों ने बाद में इसमें जुटते चले गए और भी लोग अपने अपने नाम इसमें डालते चले गए तो ये और बड़ा होता चला गया और ये पूरे पूरे इंडिया और इंडिया से भार फैल गया ये बेसिकली इंडिया का उतसब है उत्सब जो होते हैं, कुछ गाओं के होते हैं, कुछ मौले के होते हैं, कुछ कस्बे के होते हैं, कुछ सहर के होते हैं, कुछ जिले के होते हैं, कुछ पूरे प्रांत के होते हैं, कुछ देश के होते हैं और कुछ इंटरनेशनल भी आज की डेट में बने लगे हैं इंटरनेशनल जो उत्सब हैं, उनमें आप देखेंगे जैसे लव डे है, फ्रेंड्शिप डे है, या ब्रदर डे है, या फादर डे है, मदर डे है, अथ्र डे है, एन्वाइरमेंटल डे है, पॉलुशन डे है, या जो वैक्सिन के डे है, पोलियो डे है, ये सारे डे जितने पर सब्कुछ ठीक टाक रहा तो फिर इंटरनेशनल उत्सव और बड़े हो जाएंगे क्योंकि ये ग्लोबल उत्सव है इनको पूरी दुनिया एक साथ मनाती है एक साथ मनाएगी तो ये ज्यादा बड़े हो जाएंगे इसलिए कोई अगर उत्सव भारत के अंदर है तो ये आप सोचें कि उत्सव जो है वो पुराना किन लोगों ने कैसे इस्थापित किया होगा एक प्रसन जो आया बड़े कमाल का है कि कुछ लोगों ने ये कहा कि अगर दीपोदान उत्सव या धम दीपकास उत्सव या धम का दीप जो आप में जलाया है इसका जो उत्सव है य प्रिंसिपल गया है जो सार है वो गया है कल्चर कभी नहीं जाती इस बात को आप अच्छी तरह से समझेए भारत से धम गया भारत की कल्चर नहीं गई इसी प्रिकार बिदेशों से जो लोग भारत में आए उन्होंने वो अपनी कल्चर को साथ लेके नहीं आ पाए कल्चर भारत की ही है वो सिर्फ वहां से मारकार्ट या हतियार या जो भी कुछ लेके आए रास्ता की कल्चर सारी सारी भारत की है कल्चर किसी कंट्री से जाना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि भारत से आने वाले लोग बहुत थोड़े होते है और जब भारत से बाहर गया ये धम, तो जाने वाले जो भिक्कु थे, वो बहुत थोड़े थे वहाँ कि अपने culture, अपने मोसम के हिसाब से, अपने जगे के हिसाब से, अपनी माननताव के हिसाब से है मगर धम में उनमें मिक्स हो जाता है धम उनमें जाके मिक्स होके और प्रेंसिपल में रहता है इसलिए ये सवाल बल्कुल बाजी वे और इसका जवाब बल्कुल सिंपल है इसलिए वहाँ धम दीबदान उसम नहीं मनाते मगर वहाँ धम पकास उसम मनाते है कि जो धम है उसका प्रकास कैसे फिलाय जाए उसकी वहाँ उन्हें प्रेंसिफल बनाए हुए है उसकी फिलोसपी बनाई हुई है ये बलकुल किलियर है इसलिए इस जगडे में पढ़ने का कोई फाइदा नहीं है कि ये धम दीबदान उससम यहां का है या नहीं है क्योंकि जो त्रीपीटक की मानेता है त्रीपीटक की एक बहुत लंबी यात्रा है लगबग 26 साल पुराना त्रीपीटक है और त्रीपीटक पहले लिखित में नहीं था लिखित में बहुत बाद में बना और 3PTAK में स्क्रिप्ट और लिखित के बीच में बहुत सारी चीज़े हैं आप जो 3PTAK को मानने वाले लोग हैं खास तोर में भारत में हैं उनकी तो सिक्षा ही जा चुकी थी उनके पास तो अक्षर ग्यान ही नहीं था उनके तो पूर्वस 3PTAK से पढ़ने सुख हैं आज की डेट में अगर आप देखेंगे जो अमबेट कराइट लोग हैं या जो बुद्धिष लोग हैं भारत के अंदर अगर आप उनसे पूछेंगे कि आपके दादा पढ़े लिखे थे तो कहीं उसको आप व्यपस्ना के थो उसको आप लोक जो गीत हैं उनके थो उसमें जो लोक मानता हैं उनके थो जो क्रिया कलाब होते चले आ रहे हैं उनके थो आप ये पता कर सकते हैं कि 3PTAK में जो लिखा हुआ है वो ठीक है या नहीं उसमें उसको चेक करने का है इसलिए त्रीपिटक से छेड़ शाड़ अगर हुई भी है तो ठीक हो जाएगा आप त्रीपिटक को पढ़ेंगे तो आपको ग्यात होगा आपको जानकारी होगी कि अभी तो पार्टी सुरू हुई है यानि जिन लोग ने त्रीपिटक का अधन करना सुरू किया है उसमें बहुत सारी चीज है लगबग तमाम चीज़ें आपकी है जिनको आप सोच भी नहीं सकते वो भी आपकी है क्योंकि देश आपका है तो चीज़ें बहार से नहीं आई है वो भी आपकी है आपको थोड़ी सी दिक्कत आएगी क्योंकि आपने 60 साल से 70 साल से कुछ और सी का है, 50 साल से कुछ और सी का है त्रीपीटक को पढ़ना अभी लोगों ने आरहम किया है उससे पहले जितने लोग थे, वो सिर्फ 5-6-3 सणी पढ़ाते थे और उसका भी अर्थ नहीं बता पाते थे बिक्कु बहुत इनिशल स्टेज में थे, उनको पढ़ाने वाले लोग नहीं थे बावा साब ने धंब दिया, मगध धंब को पढ़ाने का दियाम इससे पहले वो करते उनकी आँख बंध हो गई इसलिए ये दायत आपका है कि आप त्रिपिटक पढ़ें, आप जानकारी लें, जानकारी का मंधन करें, खूब वाटसेप का अस्तमाल करें, खूब वाद विवाद करें, जितना वाद विवाद करेंगे, उतना आपका मन मस्तिक्स, दिमाग तेज होगा, उतना ही उससे न दिमाख है, उसका मंथन करना है, समुद्र जो है, वो सारा का सारा सारे हमारा सरीर है, तो इस सारे सरीर का मंथन करना है, इसको देखना है, इसमें से अच्छाई भी निकलेगी, इसमें से बुराई भी निकलेगी, यानि सरीर के अंदर से अच्छाई भी निकलेगी, बुराई हुआप जो जाय हुआै तो बाद बाद है झाल झाल झाल